नमस्कार दोस्तों, आप सबका Kargawal Misty के ऑनलाइन पोर्टल पर स्वागत है। तो आज अपन इस डिस्कस में rbse के कक्षा दसवीं और बारहवीं Board Exam से लेके इन्फॉर्मेशन को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं नई स्लाइड से। और हाँ, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe and bell icons को दबाना ना भूलें। तो नेक्स्ट स्लाइड्स में तो जैसा कि आप लोगों को पता है, बोर्ड एग्जाम्स अगर बात करें rbse के, तो यहाँ पे 10th rbse के 10th Board Exam और 12th Board Exam जो स्थगित किए गए थे, तो उनके बारे में आज अपन इस वीडियोस के बारे, वीडियोस में डिस्कस करने वाले हैं। और ये भी जानेंगे कि सरकार का इसके ऊपर किस प्रकार का निर्णय है, क्या दसवीं के बाकी दो बचे हुए पेपरों को करवाए जाने की यहाँ पर संभावना है या फिर नहीं, और ये भी जानेंगे किस प्रकार से इन पेपरों को करवाया जाएगा और कब तक यहाँ पे करवाया जाएगा। तो आप लोग देख पा रहे होंगे मेन स्क्रीन पे मैंने आज के न्यूज़पेपर से ये कट, पेपर कटिंग ली है, जिसको मैं इस वीडियोस के माध्यम से डिस्कस करूंगा। देखिए, निजी स्कूल्स की अगर बात करें तो यहाँ पे फीस ना बढ़ाने के यहाँ पे उनको संकेत दिए हैं। सरकार cbse की तर्ज पर ही बोर्ड एग्ज़ाम्स करवाएगी। अगर बात करें तो cbse के जब बोर्ड एग्ज़ाम्स होंगे उसकी तर्ज पे ही, उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे rbse के बचे हुए board के पेपर कक्षा दसवीं और बारहवीं करवाए जाने की संभावना है। अगर बात करें मुख्यमंत्री जी अशोक गहलोत ने कहा कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा board की दसवीं और बारहवीं की शेष परीक्षाएं फिलहाल स्थगित रहेंगी, बाद में cbse के निर्णय के अनुरूप फैसला लिया जाएगा। यहाँ पे दोनों board की परीक्षाओं में एक रूपता रहे, इस कारण आपस में ये जो board हैं एग्जामिनेशन करवाएंगे। पहले cbse का जैसे टाइम टेबल रिलीज हो जाता है उसके बाद में rbse का भी यहाँ पे रिलीज कर दिया जाएगा। स्थितियाँ सामान्य होने पर उच्च तकनीकी शिक्षा में परीक्षाएं भी यहाँ पे हो सकेंगी। निजी स्कूल्स की फीस से लेके भी यहाँ पे इन्होंने डिस्कस किया। तो कुल मिला के अगर बात करें अपन तो जो कक्षा दसवीं की बात करें तो इनके एग्जामिनेशन पे अभी किसी प्रकार का फाइनल निर्णय यहाँ पे नहीं लिया गया है कि कब इनके एग्जामिनेशन होंगे। हालांकि सीएम के द्वारा ये कहा जा रहा है कि इनके एग्जामिनेशन जो हैं वो cbse board के अनुसार जब उनके एग्जामिनेशन डेट यहाँ पे रिलीज होंगी उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे इनकी डेट भी रिलीज कर दी जाएगी। अनदर news की अगर बात करें तो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे मेरिट व काउंसलिंग के बेस पे इनकी पोस्टिंग यहाँ पे विभाग और आपका जिला अलॉटमेंट होगा। जो एलडीसी भर्ती थी उनके बारे में अपन बात कर रहे हैं। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे वापस से rbse board पे जो मुख्यमंत्री जी की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई थी कल, तो उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट कदम यहाँ पे उठाए जा रहे हैं, तो उनको अपन डिस्कस करेंगे। पूछा कि परीक्षा नहीं होने पर क्या नियम है, अगर परीक्षा नहीं होगी तो फिर इस पे कौन सा नियम लगेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी शुक्रवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत माध्यमिक शिक्षा board राजस्थान की बारहवीं और दसवीं की शेष बची हुई परीक्षाओं की समीक्षा की। मुख्यमंत्री जी ने यह भी कहा कि फिलहाल स्थगित रहने के आदेश यहाँ पे दिए गए हैं इन परीक्षाओं के एग्जाम्स को लेके।
दसवीं की बचे हुए शेष दो विषयों की परीक्षाएं रद्द करने पर फिलहाल कोई भी यहाँ पे निर्णय नहीं लिया जा रहा है। यानी अभी तक दसवीं की पेपर, हालांकि कुछ दिन पहले इन्होंने कुछ हद तक ये बोला था कि इनके रद्द कर दिए जाए cbse की तर्ज पे, लेकिन अभी तक सीएम जो अपने हैं माननीय मुख्यमंत्री जी वो ये कह रहे हैं कि अभी फाइनल डिसीजन इस पर लेना बाकी है। हालांकि यहाँ पे नाइन्टी परसेंट इनके रद्द करने के ही चांसेस है, जिस प्रकार से यहाँ पे केसेस दे, देखने को मिल रहे हैं कोरोना वायरस के तहत। नेक्स्ट, कलेक्ट्रेट संभाग में आयोजित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने तकनीकी शिक्षा मंत्री सुभाष गर्ग, शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा, शिक्षा board के अध्यक्ष डॉक्टर डीपी जारौली, board निदेशक जेके माथुर और board सचिव मेघना चौधरी यहाँ पे मौजूद थे। इनकी अध्यक्ष मौजूदगी में ये अध्यक्ष की बैठक हुई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने board प्रशासन से जानकारी मांगी कि अगर किसी परिस्थिति में कुछ विषयों की बोर्ड परीक्षाएं नहीं हो पाए तो board में क्या नियम, क्या प्रावधान है। इस पर board अध्यक्ष जारौली ने बताया कि महामारी की वजह से परीक्षाएं रद्द होने पर board अधिनियम में कोई प्रावधान ऐसा नहीं है। अलबत्ता सामान्य परिस्थिति में परीक्षा के बाद कुछ विद्यार्थियों की उत्तर पुस्तिकाएं मूल्यांकन पूर्व गुम होने तथा नष्ट होने की स्थिति में विद्यार्थियों द्वारा अन्य विषयों में दी गई परीक्षाओं के प्राप्तांक के आधार पर उन्हें औसत अंक देकर यहाँ पे उनको पास कर दिया जाता है। मुख्यमंत्री जी ने शेष बची हुई परीक्षाओं को फिलहाल स्थगित करने के यहाँ पे निर्देश दिए हैं। उन्होंने board प्रशासन से परीक्षाओं में बैठने वाले विद्यार्थियों की संख्या, नई परिस्थिति में सोशल डिस्टेंसिंग की पालना के तहत परीक्षा केंद्रों की स्थिति और दसवीं और बारहवीं के शेष बची हुई परीक्षाओं पर जानकारी यहाँ पे मांगी है अधिकारियों से, board के अधिकारियों से। नेक्स्ट आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे Rb next information next news में, न्यूज़पेपर में आई है तो उसको भी डिस्कस कर देते हैं। यहाँ पे rbse की शेष परीक्षाओं पर फिलहाल किसी प्रकार का निर्णय नहीं लिया गया है। हालांकि ये रद्द होंगे या फिर उनके एग्जामिनेशन करवाए जाएंगे। कक्षा 10th की मैं बात कर रहा हूँ और 12th की बात कर रहा हूँ। हालांकि 10th के जो बोर्ड एग्जाम्स हैं, दो पेपर यहाँ पे बचे हुए हैं, उनकी यहाँ पे रद्द होने की आशंका लगातार बनी हुई है। हालांकि इस पर फाइनल निर्णय आना बाकी है, कुछ ही दिनों में इसका फाइनल निर्णय भी आपके सामने आ जाएगा। और अगर बात करें तो यहाँ पे जो बैठक इन्होंने ली है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत मुख्यमंत्री जी ने, तो उसमें board के अध्यक्ष और उसके सेक्रेटरी जो हैं और जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं हायर एजुकेशन के और अपने शिक्षा मिनिस्टर जो हैं उनके उपस्थिति में यहाँ पे इस बैठक को लिया गया और इस पर निर्णय लिया गया क्या इस परीक्षा को रद्द कर दिया जाए, तो ऐसा कोई प्रावधान या फिर ऐसा कोई नियम है क्या board में, तो उसके ऊपर भी यहाँ पे चर्चा की जा रही है। तो ये थी आज की आज की डिस्कस जो मैंने इस वीडियोस के माध्यम से rbse के एग्जामिनेशन जो थे board के वो कब तक होंगे, दसवीं क्लास दसवीं और क्लास बारहवीं के क्या रद्द यहाँ पे किए जाएंगे और रद्द किए जाएंगे तो ऐसा कोई प्रावधान board में है या नहीं, तो समस्त जानकारी मैंने इस वीडियोस में आप तक पहुँचाने की कोशिश की। और अगर मैं बात करूँ दसवीं और बारहवीं के बोर्ड एग्जामिनेशन की, अभी डेट यहाँ पे जारी नहीं की गई है, हाल ही इसमें जल्द ही इस पर जारी कर दी जाएगी, जिस प्रकार से cbse की तर्ज पे ये एग्जामिनेशन होने हैं। तो ये थी अपने पास में डिस्कस। तो मैं आशा करता हूँ आपको डिस्कस काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।